Hello everyone, this is Madan Mohan Tiwari and you're watching your channel Financial Pandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ आपके लिए, एक बहुत ही अच्छा वीडियो लेके आया हूँ मैं। कौन सा ऐसा AMC है जिस पे सबसे ज़्यादा लोग बिलीव कर रहे हैं, कौन सा ऐसा MUTUAL FUND AMC है जिसमें सबसे ज़्यादा लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, आज हम उसी पे बात करेंगे। देखो, दुनिया विश्वास पे ही कायम है। आज वैसे AMC के बारे में बात करेंगे जिस AMC में सबसे ज़्यादा लोग पैसा लगा रहे हैं और उस AMC के कौन-कौन से MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम जो बात करेंगे आपके सामने मैं 10 AMC लेके आऊँगा, 10 MUTUAL FUND AMC जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन एक हम्बल रिक्वेस्ट दोस्तों, अभी तक चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, तो अभी स्टार्ट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कौन-कौन सी AMC हैं जो सबसे ज़्यादा लोग जिस पे सबसे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, जो मैं 10 यहाँ पे MUTUAL FUND हाउस लेके आया हूँ, AMC लेके आया हूँ। आप सबसे पहले अगर हम देखें तो SBI mutual fund है, इसके AUM की बात करें तो ऑलमोस्ट तीन लाख बयासी हज़ार छः सौ इक्यानवे करोड़ का टोटल AUM है। वहीं पे दूसरे नंबर पे HDFC AMC है जो कि तीन लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड और वन जीरो सेवन करोड़ का यहाँ पे फंड साइज है। पहले HDFC का AMC number 1 पे था, अब AMC जो HDFC का वो नंबर 2 पे चला गया है। SBI का जो AMC वो नंबर 1 पे चला गया है। तीसरे नंबर पे जो है ICICI prudential AMC जो है तीन लाख अड़सठ हज़ार दो सौ सैंतीस करोड़ का फंड साइज है, टोटल AUM का इसका फंड साइज है। वहीं पे अगर चौथे नंबर पे बात करें तो आदित्य बिरला सन लाइफ का है, जो कि जो फंड साइज है टोटल AUM जो है वो कह सकते हो कि दो लाख पचपन हज़ार तीन सौ चार करोड़ का यहाँ टोटल AUM है। वहीं पे फिफ्थ नंबर पे बात करोगे तो फिफ्थ नंबर पे यहाँ पे निप्पॉन लाइफ इंडिया AMC है जो कि दो लाख सात हज़ार दो सौ अट्ठासी करोड़ का यहाँ का AUM है। जो नेक्स्ट है वो है कोटक महिंद्रा AMC। अगर इसके AUM की बात करें तो यहाँ देख सकते हो एक लाख इक्यानवे हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ का यहाँ पे AUM है। वहीं पे जो नेक्स्ट है वो UTI AMC है। अगर इसके AUM की बात करें तो एक लाख साठ हज़ार तीन सौ छः करोड़ का यहाँ पे ये टोटल AUM है। एक्सिस AMC जो यहाँ पे देख सकते हो आठवें नंबर पे है, एक लाख चालीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ का यहाँ पे AUM है। वहीं पे 9 नंबर पे जो नाइन्थ नंबर पे है फ्रैंकलिन टेम्पलटन AMC की बात करेंगे एक लाख चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़। अगर वहीं पे IDFC AMC की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक लाख छः हज़ार दो सौ पचास करोड़ का टोटल AUM है। तो दोस्तों आपने ये तो देख लिया कि एग्जैक्टली कौन-कौन से हमारे इंडिया में MUTUAL FUND AMC है जो सबसे ज़्यादा जिस पे लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये तो रहा कि हाँ कौन-कौन सा AMC है जो इंडिया में जो रैंक टॉप रैंक पे है, 1 से लेकर 10 तक मैंने आपको बता दिया। लेकिन उस टॉप रैंक के AMC में कौन-कौन से ऐसे MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं, तो चलो मैं बताता हूँ। सबसे पहले जो नंबर 1 पे है वो SBI mutual fund है। SBI है। तो एसबीआई के MUTUAL FUND के कौन कौन से फंड हैं जिसमें सबसे ज़्यादा लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं? तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, एसबीआई का जो लिक्विड फंड है, डायरेक्ट प्लान ग्रोथ है, उसका जो फंड साइज है, जो एयूएम है टोटल, यहाँ पे देख सकते हो तिरपन हज़ार पाँच सौ तेईस करोड़ का यहाँ फंड साइज है। सबसे बड़ा एयूएम है, सबसे बड़ा फंड साइज है इस MUTUAL FUND का। अगर रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे एक साल की रिटर्न देख सकते हो 6.33% का रिटर्न है, और वहीं पे तीन साल के अगर रिटर्न की बात करें तो 6.81% का रिटर्न है इस MUTUAL FUND ने। सबसे ज़्यादा लोग इस MUTUAL FUND में इन्वेस्ट कर रहे हैं एसबीआई के। चलिए दूसरे नंबर पे जो फंड साइज में बड़ा है वो है SBI equity hybrid fund direct plan growth की बात करेंगे, जिसमें टोटल जो इसका एयूएम है, फंड साइज है, वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ का यहाँ पे फंड साइज है। रिटर्न के मामले में अगर हम कहें तो यहाँ पे देख सकते हो एक साल का जो रिटर्न है वो 20 से 21% का है, और यहाँ पे तीन साल का रिटर्न 13 से 14% के बीच में है। चलिए जो नेक्स्ट फंड है उसकी बात करते हैं, SBI blue chip fund direct plan growth है। अगर इसके फंड साइज को देखें तो ऑलमोस्ट 23,000 के ऊपर इसका फंड साइज है, और रिटर्न के मामले में 17 से 18% का रिटर्न एक साल के अंदर और तीन साल का रिटर्न 10 से 11% के बीच में है। चलिए जो दूसरा है, जो टॉप सेकंड जो दूसरे नंबर पे जो आता है एचडीएफसी के AMC mutual fund की बात करूंगा। चलिए उसके कौन-कौन से ऐसे MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं। अब एचडीएफसी के कौन-कौन से MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं, तो आप देख सकते हो HDFC liquid fund direct plan growth है। इसमें जो इसका फंड साइज है 76,000 समथिंग करोड़ का टोटल फंड साइज है। रिटर्न के मामले में 6% के ऊपर एक साल का रिटर्न और तीन साल का रिटर्न 6 से 7% के बीच में है। दूसरा ऐसा MUTUAL FUND कौन सा है एचडीएफसी का, वो भी देख लेते हैं। HDFC balance advantage fund direct plan growth है, जो कि फंड जो है 44,000 करोड़ के ऊपर यहाँ देखा गया है। अगर रिटर्न की बात करें तो एक साल में 10 से 11% का रिटर्न है और तीन साल का जो रिटर्न है वो 10 से 11% का यहाँ भी रिटर्न दिया है इस MUTUAL FUND ने। जो नेक्स्ट जो है वो है HDFC balance advantage fund direct plan growth की बात कर रहा हूँ। ये भी 44,000 करोड़ के ऊपर का फंड साइज है और रिटर्न के मामले में 10 से 11% के बीच में एक साल का रिटर्न और तीन साल का रिटर्न जो है यहाँ 7 से 8% के बीच में रिटर्न है। तो ऐसे ये तीन ऐसे MUTUAL FUND है एचडीएफसी AMC के जो लोग इसमें सबसे ज़्यादा पैसा डाल रहे हैं। चलिए जो नेक्स्ट है, जो तीसरे नंबर पे है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करेंगे। कौन कौन से ऐसे MUTUAL FUND है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के जो लोग सबसे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं और उसमें पैसा डाल रहे हैं। तो आईसीआईसीआई के कौन से MUTUAL FUND है, सबसे पहले ICICI Prudential liquid fund direct plan growth है। अगर इसके फंड साइज की बोले तो यहाँ पे 52,000 के ऊपर इसका फंड साइज है। रिटर्न अगर एक साल का देखें तो 6.42% का और तीन साल के रिटर्न की बात करें तो 6 से 7% के बीच में रिटर्न है। दूसरे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा फंड साइज है अगर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो यहाँ पे ICICI Prudential balance advantage fund direct plan growth है। अगर इसका फंड साइज देखें तो 28,000 करोड़ के ऊपर का फंड साइज है और अगर रिटर्न देखें चौदह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न एक साल में और दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न तीन साल में देखा गया है। चलिए ICICI Prudential blue chip fund direct plan growth की बात करते हैं। चौबीस हज़ार करोड़ का यहाँ पे अराउंड फंड साइज है और रिटर्न के मामले में चौदह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न एक साल में और यहाँ ग्यारह से बारह परसेंट का रिटर्न तीन साल में इस MUTUAL FUND में देखा गया। चलिए चौथे नंबर पे जो AMC है, फोर्थ नंबर पे जो AMC है उसकी बात करेंगे, कौन कौन से MUTUAL FUND हैं जो सबसे ज़्यादा लोग वैसे AMC उस AMC में पैसा डाल रहे हैं, उस AMC के MUTUAL FUND में पैसा डाल रहे हैं। चलिए देखते हैं। जो नेक्स्ट है यहाँ पे देख सकते हो आदित्य बिरला सन लाइफ का जो MUTUAL FUND है उसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पे तीन ऐसे MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं आदित्य बिरला सन लाइफ में। ये है आदित्य बिरला सन लाइफ का लिक्विड फंड है, यहाँ पे फोर्टी सिक्स थाउजेंड के अराउंड यहाँ पे करोड़ का फंड साइज है और रिटर्न के मामले में छः से सात परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और छः से सात परसेंट का रिटर्न यहाँ पे तीन साल के अंदर देखा गया है। दूसरा कौन सा MUTUAL FUND है आदित्य बिरला का जिसमें लोग सबसे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं? यहाँ पे Aditya Birla Sun Life frontline equity fund direct plan growth है। अगर इसके फंड साइज को देखें ऑलमोस्ट बीस हज़ार करोड़ का फंड साइज है और रिटर्न के मामले में बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और यहाँ नौ से दस परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया इस MUTUAL FUND में। तीसरे नंबर पे आदित्य बिरला सन लाइफ का जो corporate bond fund direct plan growth है, अगर इसके फंड साइज को देखें तो ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार करोड़ का फंड साइज है और दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और आठ से नौ परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया है। चलिए कौन ऐसा नेक्स्ट AMC है जो पांचवें नंबर पे है, उसका कौन कौन सा ऐसा MUTUAL FUND है जो सबसे ज़्यादा ट्रेड हो रहा है और सबसे ज़्यादा लोग उसमें पैसा लगा रहे हैं। जो नेक्स्ट AMC है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा कौन कौन से MUTUAL FUND में पैसा लगा रहे हैं, तो निप्पॉन की बात करूंगा। अगर निप्पॉन के MUTUAL FUND की बात करें जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा जा रहा है वो निप्पॉन इंडिया लिक्विड फंड है। अगर इसके फंड साइज को देखें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का फंड साइज है। यहाँ पे रिटर्न छः से सात परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और तीन साल का जो रिटर्न है यहाँ छः से सात परसेंट के बीच में है। वहीं पे अगर निप्पॉन इंडिया लार्ज के फंड ग्रोथ की बात करें तो, तो इसका फंड साइज जो है ऑलमोस्ट आप कह सकते हो बारह हज़ार सात सौ चालीस करोड़ का फंड साइज है और रिटर्न के मामले में दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और यहाँ दस से ग्यारह परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया है। तीसरे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा लोग पैसा डाल रखे हैं इसमें वो Nippon India tax saver fund growth है। यहाँ पे अगर फंड साइज को देखें तो ऑलमोस्ट दस हज़ार करोड़ का फंड साइज है और रिटर्न के मामले में नाइन पॉइंट वन सिक्स एक साल के अंदर और वन पॉइंट फाइव सिक्स तीन साल के अंदर इस MUTUAL FUND ने दिया है। देखो रिटर्न पे हम फोकस नहीं कर रहे हैं, हम ये फोकस कर रहे हैं कि कौन से MUTUAL FUND में, AMC के कौन से MUTUAL FUND में लोग सबसे ज़्यादा बिलीव करके पैसा डाल रहे हैं। चलिए अब जो नेक्स्ट AMC है उसकी बात करते हैं। जो नेक्स्ट AMC है वो कोटक का है। तो यहाँ पे देख सकते हो Kotak standard multi cap fund growth जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पैसा लगाया है, इसका फंड साइज काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे देख सकते हो तीस हज़ार करोड़ के राउंड फंड साइज है। रिटर्न के मामले में अट्ठारह से उन्नीस परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और यहाँ ग्यारह से बारह परसेंट का रिटर्न यहाँ तीन साल के अंदर देखा गया है। कोटक लिक्विड जो फंड है, रेगुलर प्लान ग्रोथ है, उसके अगर हम फंड साइज की बात करें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का फंड साइज, छः से सात परसेंट का रिटर्न और वहीं तीन साल में भी छः से सात परसेंट का रिटर्न मिला है। कोटक इक्विटी अगर आर्बिट्रेज फंड ग्रोथ की बात करें तो ये तीसरे नंबर पर है जिसमें लोगों ने सबसे ज़्यादा पैसा लगाया है। यहाँ पे सत्रह हज़ार करोड़ का फंड साइज और छः से सात परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और छः से सात परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया है। चलिए नेक्स्ट कौन सा AMC है जिसके कौन कौन से MUTUAL FUND में सबसे ज़्यादा लोगों ने पैसा लगाया है वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट जो MUTUAL FUND है वो यूटीआई का है। यहाँ पे यूटीआई AMC में कौन सा ऐसे ऐसे MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं, तो यहाँ देख सकते हैं UTI liquid cash plan regular plan growth की बात करूंगा, जो फंड साइज है थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का फंड साइज है। रिटर्न के मामले में छः से सात परसेंट का रिटर्न एक साल में और यहीं पे छः से सात परसेंट के बीच में रिटर्न तीन साल में भी देखा गया है। वहीं दूसरा जो MUTUAL FUND है यूटीआई का, UTI Nifty exchange traded fund जो है, यहाँ पे टू यहाँ पे देख सकते हो सोलह हज़ार करोड़ के ऊपर फंड साइज है और तेरह से चौदह परसेंट का रिटर्न एक साल के अंदर और बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया इस MUTUAL FUND में। जो नेक्स्ट है जो यूटीआई का UTI Nifty exchange traded fund, ये भी है, इसका जो फंड साइज है ये भी सोलह हज़ार के अराउंड फंड साइज है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो रिटर्न है वो तेरह से चौदह परसेंट का रिटर्न है और वहीं पे बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया। यूटीआई का जो ये फंड है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट जो AMC है उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट AMC की बात करूंगा, एक्सिस MUTUAL FUND की बात करूंगा। एक्सिस MUTUAL FUND का कौन कौन से MUTUAL FUND में सबसे ज़्यादा पैसा जा रहा है। एक्सिस लिक्विड फंड ग्रोथ जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का फंड साइज, यहाँ पे सिक्स पॉइंट फोर जीरो का रिटर्न एक साल में और सिक्स पॉइंट एट सेवन परसेंट का रिटर्न यहाँ तीन साल में देखा गया है। दूसरा जो MUTUAL FUND है Axis long term equity fund growth है, अगर फंड साइज की बात करें ट्वेंटी वन थाउजेंड करोड़ का फंड साइज, छब्बीस से सत्ताईस परसेंट का रिटर्न एक साल में और वहीं पे सत्रह से अट्ठारह परसेंट के बीच में यहाँ तीन साल में रिटर्न देखा गया है। दूसरा जो तीसरा MUTUAL FUND है Axis banking and PSU direct fund growth है, अगर इसके फंड साइज की बात करें तो ऑलमोस्ट तेरह हज़ार करोड़ का फंड साइज है और ग्यारह से बारह परसेंट का रिटर्न एक साल में और यहीं पे आठ से नौ परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया है इस MUTUAL FUND में। ऐसे तीन mutual fund Axis mutual fund AMC के जो सबसे ज़्यादा बिलीव किए जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट AMC की बात करते हैं, कौन कौन से MUTUAL FUND में सबसे ज़्यादा पैसा डाला जा रहा है। जो नेक्स्ट AMC है आप देख सकते हो फ्रैंकलिन का है। जो फ्रैंकलिन का जो AMC है उसमें सबसे ज़्यादा कौन से MUTUAL FUND में पैसा डाला जा रहा है, Franklin India ultra short bond fund super institutional direct growth है, जो कि अगर इसके फंड साइज की बात करें सोलह हज़ार करोड़ का फंड साइज है। रिटर्न के मामले में पाँच परसेंट का रिटर्न अराउंड एक साल में और वहीं सात से आठ परसेंट के बीच में रिटर्न तीन साल में देखा गया है। दूसरा जो है Franklin India liquid fund direct plan growth है, फंड साइज देखें तो चौदह हज़ार करोड़ का फंड साइज है अराउंड, वहीं पे सिक्स पॉइंट सेवन वन परसेंट का रिटर्न एक साल में और यहीं पे सात परसेंट का रिटर्न तीन साल के अंदर देखा गया है। तीसरा जो फंड है फ्रैंकलिन का, Franklin India equity fund direct growth है, यहाँ पे फंड साइज ग्यारह हज़ार करोड़ का अराउंड और नाइन पॉइंट वन सिक्स का रिटर्न यहाँ पे एक साल के अंदर और सात से आठ परसेंट के रिटर्न जो है वो तीन साल के अंदर देखा गया है इस पर्टिकुलर MUTUAL FUND में। दोस्तों आपने देख लिया लास्ट जो कौन सा ऐसा AMC है जो दसवें नंबर पे है, कौन कौन से MUTUAL FUND हैं जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट किए जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा लोग उसमें पैसा डाल रहे हैं। जो दसवें नंबर पे है वो I D F, I D F C A M C है। अगर इसके फंड की बात करें कौन से ऐसे ऐसे MUTUAL FUND है जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा डाल रहे हैं, तो I D F C corporate bond fund जो रेगुलर प्लान ग्रोथ है, अगर इसके फंड साइज़ को देखें चौदह हज़ार करोड़ का फंड साइज़, नौ परसेंट का रिटर्न एक साल में, सात परसेंट का रिटर्न तीन साल में। I D F C banking and P S U यहाँ पे डेफ्ट फंड है जो रेगुलर प्लान ग्रोथ है, इसके फंड साइज़ को देखें तेरह हज़ार करोड़ का फंड साइज़, और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट जो है बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न, और यहाँ जो तीन साल में आठ से नौ परसेंट का रिटर्न दिया इस MUTUAL FUND ने। चलिए I D F C arbitrage fund regular plan growth की बात करते हैं। रिटर्न के मामले में आप देख सकते हो छः से सात परसेंट का रिटर्न एक साल में और तीन साल का रिटर्न छः से सात परसेंट के बीच में है, लेकिन फंड साइज देखें तो ऑलमोस्ट बारह हज़ार करोड़ के अराउंड फंड साइज है। तो दोस्तों ये है MUTUAL FUND I D F C के, जिसमें कौन-कौन से MUTUAL FUND में सबसे ज़्यादा पैसे डाले जा रहे हैं। तो दोस्तों आपने देख लिया कौन हमारे इंडिया के दस ऐसे AMC, दस ऐसे MUTUAL FUND AMC जिसमें सबसे ज़्यादा लोग पैसे डाल रहे हैं। आपको रैंकिंग वाइज मैंने बता दिया एक से दस, उसके साथ ही साथ इस दस AMC में से कौन-कौन से ऐसे MUTUAL FUND हैं जिसमें लोग सबसे ज़्यादा पैसा डाल रहे हैं, ये भी मैंने बता दिया। ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।